Hello friends, welcome to my channel. तो ये BlackCinderella का फिफ्थ पार्ट है। अगर आपने इसके पहले के पार्ट नहीं देखे so I will give link in the description, आप वहां जाकर देख सकते हैं। So without wasting any time इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जैसा कि हमने पिछले वीडियो में देखा था कि यूरी और यूरी की फ्रेंड सोरा के लिए एक वेलकम पार्टी ऑर्गेनाइज करती हैं जो बहुत ही शानदार होती है। वो पहले कामिया को पार्टी में नहीं बुलाना चाहते थे, लेकिन सोरा के कहने पर उन्हें जबरदस्ती उसे पार्टी में बुलाना ही पड़ा। जब कामिया पार्टी में आती है तो वो देखती है कि उन्होंने बहुत ही अच्छे तरीके से सजावट कर रखी है, खाने के लिए भी बहुत ही अच्छी अच्छी चीजें हैं। वो ये सब देख ही रही होती है, तभी वहाँ पर यूरी और उसकी मम्मी आ जाते हैं। तो यूरी की मॉम कामिया को देखकर बोलती है, तुम तो वही लड़की हो ना जिसके साथ ब्यूटी कॉम्पिटिशन के दिन वो एक्सीडेंट हो गया था। यूरी कहती है कि हाँ मॉम, ये वही है। फिर उसकी मॉम थोड़ी देर तक उनसे बात करती है, उसके बाद वहाँ पर से चली जाती है। फिर यूरी, हिमामारी और सभी दोस्त आपस में बात करने लग जाते हैं। कोई भी कामिया से बात नहीं करता, वो पूरी पार्टी में बस अकेले ही रहती है। कीगो कामिया को देखता है कि वो अकेले है तो वो उसके सामने जा रहा होता है। जैसे ही कामिया देखती है कि कीगो उसके पास आ रहा है, वो उसे इग्नोर मारकर चली जाती है, क्योंकि कामिया केगो से बिल्कुल भी बात नहीं करना चाहती थी और वो चाहती थी कि केगो उससे दूर ही रहे। दूसरी तरफ जैसे ही सोरा पार्टी में एंटर होता है, यूरी के फ्रेंड सोरा को खींचकर सबके सामने लेकर आ जाती है और कहती है कि हमारे पार्टी का मेन कैरेक्टर आ चुका है। तभी केगो वहाँ पर आता है और बोलता है कि ये पार्टी तुम्हारे लिए ऑर्गेनाइज हुई है और तुम ही सबसे लेट में आ रहे हो, कितने लेजी हो तुम। फिर सोरा बोलता है कि तुम जब भी बोलते हो तो मुझे ऐसा क्यों लगता है कि तुम मुझ पर चिल्ला रहे हो। तो यूरी की फ्रेंड्स बोलती है कि झगड़ा मत करो। फिर उसके बाद वो सोरा को खींच कर ले जाती है और उसका सभी बहुत ही अच्छे तरीके से वेलकम करते हैं। सोरा को ऐसे पॉपुलैरिटी बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती थी, उसको सिंपल रहना बहुत पसंद था, इसीलिए वो थोड़ी देर तक वहाँ पर रहता है। उसके बाद वो उन सभी से कहता है कि मैं यहाँ पर से जा रहा हूँ, तुम सभी एंजॉय कर लो। सभी बहुत शौक हो जाते हैं और बोलते हैं कि तुम ऐसे कैसे जा रहे हो, हमने ये पार्टी तुम्हारे लिए ऑर्गेनाइज की है। फिर सोरा कहता है कि हाँ तो तुम सब एंजॉय कर लो, और ऐसा कहकर वो वहाँ पे से चला जाता है। उसके बाद यूरी और उसके सारे फ्रेंड्स साथ में बैठे रहते हैं। तभी वहाँ पर कामिया आती है उन सभी के लिए स्वीट्स लेकर। तो केको कहता है कि तुम क्यों सर्व कर रही हो, तुम भी हमारे साथ बैठ जाओ और बातें करो। यूरी कहती है कि हाँ बिल्कुल सही कहा तुमने। कामिया कहती है कि नहीं नहीं तुम सब बैठो, मैं तुम्हारे लिए और स्वीट्स लेकर आती हूँ। केको चाहता था कि कामिया भी उनके सामने बैठ जाए, इसीलिए वो कहता है कि तुम भी हमारे साथ बैठ जाओ, मुझे स्वीट्स बिल्कुल भी पसंद नहीं है। तो कामिया कहती है कि कोई बात नहीं, मैं तुम्हारे लिए नहीं लेके आऊंगी स्वीट्स, बाकी और सबके लिए लेके आ जाती हूँ। फिर केको चिल्लाकर बोलता है कि अगर जा रही है तो मेरे लिए भी लेकर आ जाना। फिर उसके बाद यूरी की फ्रेंड्स बोलती है कि कामिया और सोरा दोनों ही कितने अजीब है ना, हमेशा अलग ही रहते हैं। यूरी केको को देखती है और सोचने लग जाती है कि जब भी कामिया आती है तो केको कितना ज्यादा खुश हो जाता है, और जब वो हमारे साथ नहीं रहती है तो उसका तो हमारे साथ मन ही नहीं लगता है। थोड़ी देर बाद यूरी की फ्रेंड्स हिमामारी को ढूंढती रहती है और वो देखती है कि हिमामारी केको के फ्रेंड के साथ है और वो उससे काफी अच्छे तरीके से बात भी कर रही है। तो उन दोनों को हिमामारी को देखकर बहुत ज्यादा गुस्सा आता है। फिर वो बोलते हैं कि ये केगो के फ्रेंड के साथ क्या कर रही है, ये कितनी बेवकूफ लड़की है, इसे तो हमें सबक सिखाना ही पड़ेगा, इसने हमारे साथ दोस्ती क्या कर ली है, अपने आप को ज्यादा स्टाइलिश नहीं समझ रही है। दूसरी तरफ सोरा अकेले होकर पूरे व्यू को देख रहा होता है।
तभी उसकी नज़र कामया पर पड़ती है, वो भी अकेले खड़ी हुई होती है और काफी उदास भी होती है। सोरा कामिया के पास जाने की सोचता है, लेकिन जैसे वो उसके सामने जाने वाला होता है तभी वो देखता है कि वहाँ पर केगो आ गया है, तो वो वहीं पर ही रुक जाता है। फिर केगो कामिया से बोलता है, क्या हुआ, तुम इतनी ज्यादा उदास क्यों हो? तो कामिया कहती है कि नहीं ऐसा कुछ नहीं है, मैं उदास कहाँ हूँ, मैं तो खुश हूँ। तो केगो कहता है कि मुझसे झूठ मत बोलो, तुम स्कूल पे भी और यहाँ पर भी अपने आप को स्माइल करने के लिए फोर्स कर रही हो, बट अंदर से तुम किसी बात के लिए दुखी तो हो। तो कामिया कहती है कि नहीं ऐसा कुछ नहीं है। फिर केगो कहता है कि पार्टी इतनी अच्छी है, तुम्हें यहाँ एंजॉय करना चाहिए, अगर तुम ऐसे अकेले अकेले रहोगे तो तुम्हें क्या मजा आएगा। उसके बाद केगो कामिया से पूछता है कि आज शाम को तुम्हारे पास टाइम है? तो कामिया कहती है कि नहीं मैं बिजी हूँ। फिर केगो कहता है कि मुझे लगता है कि तुम्हारा मूड खराब है, तुम मेरे साथ चलो, तुम्हें कोई कुछ नहीं कहेगा। फिर कामिया कहती है कि तुम मेरी टेंशन मत लो। केगो कहता है कि ये तुम क्या कह रही हो, इसमें टेंशन किस बात का? तो कामिया कहती है कि मुझे पता है कि तुम और यूरी रिलेशन में हो और अगर वो तुम्हें किसी और लड़की के साथ देखेगी तो उसे बुरा लगेगा, इसीलिए बेहतर ये है कि तुम मुझसे दूर रहो।
तो केगो बोलता है कि ऐसा कुछ नहीं है।
फिर कामिया बोलती है कि प्लीज मुझे अकेला छोड़ दो। उसके बाद केगो कुछ भी नहीं बोलता है और वहाँ पे से चला जाता है।
थोड़ी देर में उसके सामने सोरा आकर खड़ा हो जाता है
और वो कामिया से बोलता है कि क्या तुम सच में केगो से बात नहीं करना चाहती हो?
तो कामिया बोलती है कि तुम चुप कर हमारी बातें सुन रहे थे।
तो सोरा कहता है कि मैं सुन नहीं रहा था, मैंने गलती से तुम्हें बात करते हुए देख लिया था। तो कामिया बोलती है कि ऐसा कुछ नहीं है, मैंने उस दिन तुम्हें स्कूल की छत पर बताया था ना कि केको और यूरी मेरा मजाक उड़ाना चाहते थे, वैसे भी वो दोनों रिलेशन में है, मुझे उनके बीच भी नहीं आना चाहिए। फिर सोरा कहता है कि क्या उसने तुम्हें खुद बताया कि वो उसके साथ रिलेशन में है? तो कामिया कहती है कि नहीं, मुझे बस ऐसा लगा। फिर सोरा कहता है कि तुम्हें कुछ पता नहीं है और तुम मुझसे ऐसे बात कर रही हो। दूसरी तरफ केको बहुत ही ज्यादा उदास हो जाता है। फिर सोरा कामिया से कहता है अपनी फ्रेंड को देखो, वो कितना ज्यादा एंजॉय कर रही है स्विमिंग पूल के सामने। तभी कामिया वहाँ पर देखती है कि यूरी की फ्रेंड्स हिमारी से बदतमीजी से बात कर रहे हैं और उसे धमका भी रहे हैं, तो वो वहाँ पर से भागकर हिमारी के सामने चली जाती है। यूरी की फ्रेंड्स हिमारी से कहते हैं तुम अपने आप को ज्यादा ही नहीं बनने लग गई हो, तुमने हमारा ग्रुप ज्वाइन क्या किया, तुम तो अपने आप को मिस वर्ल्ड समझने लग गई हो। यूरी वैसे तो हिमारी को अपनी बहुत ही अच्छी दोस्त बोलती थी, लेकिन जब वो देखती है कि उसकी फ्रेंड्स हिमारी से इतनी बदतमीजी से बात कर रहे हैं तो वो कुछ भी नहीं बोलती है और दूर खड़े होकर बस स्माइल ही करती रहती है। तो हिमारी उनसे बड़े प्यार से बोलती है कि मैं और ताकीगावा जो कि केको का फ्रेंड है, हम दोनों बस फ्रेंड्स हैं। बट यूरी के फ्रेंड्स उसकी एक भी नहीं सुनते हैं और पूरी class के सामने उसकी बेइज्जती करने लग जाते हैं। कामिया हिमारी को देखती है और उससे बोलती है चलो हम वहाँ पर जाकर बात करते हैं, और ऐसा कहकर वो हिमारी को अपने साथ ले जाने वाली होती है। तब तक यूरी की फ्रेंड्स हिमारी को धक्का मार देते हैं और हिमारी स्विमिंग पूल में गिरने वाली होती है। तब तक कामिया उसे बचा देती है और वो खुद ही जाकर स्विमिंग पूल पे गिर जाती है। सभी लोग वहाँ पर इकट्ठा हो जाते हैं। यूरी को कामिया की बेइज्जती देखकर बहुत ही ज्यादा मजा आता है। सब कामिया को देखने लग जाते हैं, लेकिन कोई भी उसकी हेल्प करने के लिए नहीं आता है। सोरा तो कामिया को गिरता हुआ देखकर हंसने लग जाता है और उसका मजाक बनाने लग जाता है। उसके बाद कामिया उठती है और सबसे बोलती है कि पानी बहुत ही ज्यादा ठंडा है, इसमें किसी का भी फॉल्ट नहीं है, मेरा पैर फिसला और मैं स्विमिंग पूल में आकर गिर गई, मैं ठीक हूँ, किसी को भी मेरी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है।
हिमामारी कामया की तरफ देखती है और बहुत ज्यादा शौक हो जाती है, क्योंकि कामया ने अपना स्कार छुपाने के लिए अपने फेस पर एक बैंडेज लगा रखा था, जिसके कारण किसी को भी ज्यादा पता नहीं चलता था कि कामया के फेस पर बहुत ही गहरा स्कार है। लेकिन स्विमिंग पूल में गिरने की वजह से वो बैंडेज निकल जाता है और सभी कामया को देखकर बातें बनाने लग जाते कहते हैं कि इसके फेस पर ये स्कार कितना ज्यादा गंदा लग रहा है, मुझे लगता नहीं था कि ये इतना ज्यादा बुरा लगेगा। ओ my God, ये कितनी ज्यादा अजीब लग रही है। कामया को उन सब की बातें सुनकर बहुत ही ज्यादा अनकंफर्टेबल फील होने लग जाता है। यूरी दूर से ही कामया को देखकर हंस रही होती है और उसे कामया को तकलीफ में देखकर बहुत ज्यादा मजा आ रहा होता है। कामया उस स्कार को अपने हाथों से छिपाने की कोशिश करती है, लेकिन सबने तो उसे देख लिया था, अब उसे छिपाकर भी कोई फायदा नहीं था। उसे बहुत ही ज्यादा अनकंफर्टेबल फील होने लग जाता है। सोरा भी कामया को दूर से देखता है, लेकिन वो कुछ नहीं करता है, क्योंकि उसे लगता था कि कामया एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग लड़की है और वो उसे अकेला हैंडल कर सकती है। लेकिन थोड़ी देर कामया को बचाने के लिए वहाँ पर केको आ जाता है और वो कामया को सबके सामने उठाता है और स्विमिंग पूल से बाहर निकालने ही वाला होता है।
में जैसे
जैसे ही वो अपना एक कदम स्विमिंग पूल से बाहर निकालता है, वैसे ही उसके पैर पर मोच आ जाती है, जिसके कारण उसका डिसबैलेंस हो जाता है और वो कामया को लेकर ही स्विमिंग पूल में दोबारा गिर जाता है।
वह
सोरा दूर से ये सब देख रहा होता है और वो सोचता है कि अब तो उसे इन दोनों को बचाने के लिए जाना पड़ेगा। केको स्विमिंग पूल में गिरने के बाद बहुत तेज तेज चिल्लाने लग जाता है, मेरा पैर दर्द हो रहा है, मेरे पैर पे मोच आ गई। कामया केको का पैर देखने लग जाती है। सभी उन पर हंसने लग जाते हैं। यूरी को ये सब देखकर बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता क्योंकि वो नहीं चाहती थी कि केको कामया की हेल्प करे।
है।
तभी वहाँ पर सोरा आ जाता है और वो उन दोनों को एक एक कर कर वहाँ से बाहर निकाल देता है।
उसके बाद केको, कामया और सोरा साथ में होते हैं। सोरा केको से बोलता है कि आई थिंक आज तुम बहुत ही ज्यादा कूल लग रहे थे, तुम्हें स्विमिंग करनी भी नहीं आती है, फिर भी तुम कामया को बचाने के लिए गए। केको कहता है कि मैं आज ही नहीं हमेशा ही कूल लगता हूँ, वो तो मेरे पैर पे मोच आ गई थी, वरना तुम्हें हमें बचाने के लिए आना ही नहीं पड़ता।
तभी कामया केको से बोलती है कि थैंक यू मुझे आज बचाने के लिए, बट आज के बाद मुझे तुम्हारी कोई भी हेल्प नहीं चाहिए। केको कामया से बोलता है कि तुम ऐसा क्यों बोल रही हो। फिर कामया कहती है कि मैंने तुम्हें कहा था ना कि तुम मुझसे दूर रहो, बट फिर भी तुम बार बार मेरे सामने क्यों आ जाते हो। मुझे पता है कि तुमने ये सब मेरा मजाक बनाने के लिए किया ना, तुम हमेशा अपने कन्वीनियंस के हिसाब से ही मुझे यूज करते हो। अब मैं तुमसे दूर रहना चाहती हूँ तो तुम मुझसे दूर क्यों नहीं रह रहे हो, क्यों बार बार मेरा सबके सामने मजाक बनाने पे तुल रखे हो। तो केको बोलता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है। तो कामया बोलती है कि मैं अब सब कुछ समझ गई हूँ। फिर केको चुप हो जाता है और बोलता है अब मुझे समझ में आया कि तुम उतने दिनों से उदास क्यों थी, तुम जैसा कहोगी मैं वैसा ही करूंगा, आई एम सॉरी तुम्हें परेशान करने के लिए। और ऐसा कहकर वो वहाँ पर से चला जाता है।
सोरा कामया के पास आता है और बोलता है
कि आज तक मैंने सुना था कि जो लोग हर्ट होते हैं वो दूसरे लोगों को भी हर्ट करते हैं, बट आज तो मैंने ये देख भी लिया।
तुम्हें जो करना है वो करो, लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है कि तुम्हें कोई तो गलतफहमी हुई है।
फिर कामया बोलती है कि मुझे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है कि मैं क्या करूं।
मुझे लगा था कि अगर मैं अपनी फीलिंग्स और अपने स्कार्स को छुपाऊंगी तो सब कुछ ठीक हो जाएगा, सब मुझसे बात करेंगे, लेकिन हुआ बिल्कुल उल्टा।
पूरी class मुझे इग्नोर मारती है, मुझे इन सब ने बस एक मजाक बनाकर रख दिया है। मैं हमेशा ऐसा प्रिटेंड करती हूँ कि मैं बहुत ज्यादा खुश हूँ, लेकिन असल में मेरे दिल पर क्या बीतती है ये मेरे सिवा और कोई नहीं जान सकता। सब तो मुझसे दूर थे ही, लेकिन मेरी बेस्ट फ्रेंड हिमामारी, उसने भी अब मुझे अकेला छोड़ दिया है। मुझे ऐसा लगता है कि इस पूरी दुनिया में मैं अकेली हूँ। हिमामारी भी मुझसे बात नहीं करना चाहती, वो भी मुझसे दूर दूर रहती है। क्या मैं इतनी ज़्यादा बुरी हूँ? तब तक वहाँ पर हिमामारी आ जाती है और वो उससे बोलती है कि तुमने ये कैसे सोच लिया कि इस स्कार की वजह से मैं तुम्हें छोड़ दूंगी। जब से तुम्हारे साथ वो इंसिडेंस हुआ तब से तुमने स्कूल आना बंद कर दिया, ना ही तुमने मेरी कॉल उठाई। मुझे लगा कि तुमने स्कूल ही छोड़ दिया है, इसीलिए मुझे ना चाहते हुए भी यूरी से दोस्ती करनी पड़ी ताकि मैं यहाँ अकेली न रह जाऊँ। तुमने मुझे एक बार भी नहीं बताया कि तुम स्कूल दोबारा आने वाली हो। मुझे पता था कि तुम कितनी डिफिकल्टी से गुजर रही हो, लेकिन तुमने एक बार भी मेरी कॉल नहीं उठाई। तुम्हारी कितनी ज्यादा टेंशन हो रही थी। जैसे ही तुम स्कूल आई वैसे ही सडनली तुम सोरा के साथ रहने लग गई। मुझे लगा कि तुम्हें अब मेरी जरूरत नहीं है, इसीलिए मैं तुमसे दूर रहती थी। फिर भी मुझे माफ कर दो, मैं बहुत ज्यादा सेल्फिश हो गई थी और मैंने अपने ही बारे में सोचा। मैंने एक बार भी ये नहीं सोचा कि तुम ऑलरेडी पेन में हो, मुझे तुम्हारे साथ रहना चाहिए, इसके लिए मुझे माफ कर दो। और ऐसा कहकर वो कामिया को गले लगा देती है। सोरा भी ये सब देखकर बहुत खुश हो जाता है। फिर हिमारी कामिया से बोलती है कि चलो रोना धोना बहुत हुआ, अब तुम अपने कपड़े चेंज कर लो। तो कामिया कहती है कि तुम कितनी ज़्यादा अच्छी हो, तुम ये मेरे लिए लेकर आई हो, थैंक यू सो मच। तो हिमारी बोलती है कि जब तुम पूल में गिरी तो मैं इतनी ज़्यादा टेंशन में आ गई थी, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि मुझे क्या करना है। लेकिन जब मैं यहाँ आ रही थी तो केको ने मुझे तुम्हारे लिए कुछ कपड़े दिए थे और कहा था कि इनको कामिया को दे देना। वैसे वो handsome होने के साथ साथ कितना अच्छा भी है ना। कामिया को बहुत ज़्यादा बुरा लगता है और वो सोचती है कि केको ने उसकी हमेशा हेल्प की है, उसने उसे गुस्से में कितना ज़्यादा कुछ बोल दिया। जब भी वो अकेली थी तब केको उसका साथ देने के लिए आता था, बट मैंने उसके साथ हमेशा बुरा ही किया, कभी उससे इग्नोर मारा और कभी उससे ठीक से बात ही नहीं की। वो तो हर टाइम मेरी हेल्प ही करना चाह रहा था। फिर कामिया डिसाइड करती है कि वो केगो से मिलेगी और उससे माफी मांगेगी। उसके बाद वो अपने कपड़े चेंज कर कर आती है और केगो को ढूंढने लग जाती है। फिर वो सोरा से आकर पूछती है कि तुमने केगो को देखा? तो सोरा कहता है कि नहीं, मैंने तो उसको नहीं देखा, लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है कि वो यहाँ पर नहीं होगा। फिर कामिया सोरा को थैंक यू बोलती है और केगो को ढूंढने के लिए निकल पड़ती है। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। बाकी का ड्रामा मैं आपको नेक्स्ट एपिसोड में सुनाऊंगी। तब तक के लिए बाय।